शरीर में कैसे भी थकान और कमजोरी है तो इसे सिर्फ तीन बार लेना शरीर में अलग सी ताकत महसूस होगी चुस्ति फूर्ती आएगी और यौन शक्ति बढ़ेगी नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारी चैनल सरल घरेलू नुस्खे में दोस्तो अगर सरीर में थकावट और कमजोरी रहती है तो किसी भी काम में आपका मन नहीं लगेगा जौब करने वाला वेक्ति जब जौब से घर आता है तो इतना थक जाता है कि थोड़ा टाइम अपने घर के लोगों के साथ भी नहीं दे पाता गलत लाइफ स्टाइल बजबन में की गई गलती और आजकल का भोजन सरीर को खोकला बना देता है और शरीर में थकावट और कमजोरी के साथ-साथ शरीर बेहत दुबला पतला भी हो जाता है अगर सही समय पर हम इस पर ध्यान ना दें तो यौन शक्ति भी कमजोर हो जाती है आज का ये उपाय कुछी दिनों में खोई हुई फूर्ती और ताकत लोटाएगा और शरीर को पहले जैसी सक्ति जोसका अनुभा होगा तो चलिए ये नुस्खा जानते हैं दोस्तो इसके लिए आपको चाहिए 5 बादाम जिसे आपको रात में ही भीगो देना है बादाम शारीरिक रूप से हमें ताकतवर बनाता है साथ ही दिमाग को तेज करता है आँखों की रोशनी बढ़ाता है और स्ट्रेस यानि की तनाव को भी बहुत तेजी से दूर करता ह अगली जो चीज हम प्रियोग करेंगे वो है किशमिष दोस्तो आपको लगबग 20-25 किशमिष का प्रियोग करना है किशमिष हमारे सरीर की खोई हुई ताकत को लोटाने में बहुत ही कारगर है इससे कमजोरी भी दूर होती है हमारी मसल का साइज भी किशमिष से बहुत ही तेजी से बढ़ता है, इसके बाद आपको लेना होगा अपनी मुठी से एक मुठी अकरोट, अकरोट यौन सक्ति बढ़ाता है, तनाव को तेजी से दूर करता है और याददास को भी तेज करता है, दिल को भी अकरोट मजबूत बनाता है, अब इन तीनों को आपको मिक्सी मे बारीक पीसना है और इसका पेश्ट तयार करना है इसके बाद आपको लेना है एक गलास दूद जिसमें की दूद की मलाई पड़ी हो यानि की दूद के साथ आपको दूसे तीन चमच मलाई भी लेना है इस दूद में आपको इस पेश्ट को मिलाना है और इसे अच्छे से मिक जिससे आप दिन भर फिट, चुस्त और दुरुस्त रहेंगे, शरीर में ठकावट और कमजोरी बिल्कुल दूर हो जाएगी, यौन शक्ती बढ़ेगी और शरीर में अलग सी फुर्ती महसूस होगी, दोस्तो यकीन मानिये ये इतना कारगर उपाय है कि आपको सिर्फ तीन दि तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजेगा, साथ ही अपने चाहने वालों के साथ इसको शेयर कीजेगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे, मैं मिलता हूँ आप से कल शाम एक और नई वीडियो के साथ, तब तब के लिए नमस्कार